हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा Mathematics का चैप्टर 14 करने वाले हैं, जिसका नाम है Algebraic Formulae Expansion of Squares। इसमें आज हम करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट हमारा 50, ठीक है। तो देखो प्रैक्टिस सेट 50 में हमें हमारा जो फर्स्ट दिया गया है सम क्या है, five A plus six B whole square. तो देखो ये जो होता है इसको सॉल्व करने का एक फॉर्मूला होता है। ये हो गया, या तो यहाँ पे एक वाला एक्सप्रेशन देखो क्या है, seven M minus four whole square, ये हो गया। तो इसके लिए आपको एक फॉर्मूला जो है वो आना चाहिए, तभी आप सॉल्व कर पाओगे। मैं आपको बताता हूँ फॉर्मूला क्या है। यहाँ पर देखो सबसे पहले a plus b whole square, इसका फॉर्मूला क्या है, a square plus two a b plus b square, ठीक है। ये वाला है फर्स्ट वाले एक्सप्रेशन के लिए, ये वाला फॉर्मूला आप यूज कर सकते हो, क्योंकि देखो ये समझ लो ए है, ओके, और ये समझ लो बी है, तो क्या हो गया ये a plus b whole square, तो ये वाला फॉर्मूला आपका आ जाएगा a plus b whole square, ठीक है। अब दूसरा वाला क्या है, a minus b whole square, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर, यहाँ पे जो आपका प्लस का साइन था वो माइनस आ जाएगा, minus two a b plus b square. पूरा फॉर्मूला सेम है a plus b whole square जैसा। यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ ए स्क्वायर पहला जो रहेगा वो माइनस आ जाएगा, दूसरा वाला प्लस ही रहेगा। क्लियर हो गया। A plus b whole square का फॉर्मूला क्या है, a square plus two a b plus b square. A minus b square, a minus b whole square का फॉर्मूला क्या है, a square minus two a b plus b square. Clear. देखो अब आप अगर पूछोगे कि ये फॉर्मूला डिराइव कैसे हुआ, ये फॉर्मूला आया कैसे, ये जो a plus b whole square का ये वाला फॉर्मूला कैसे आया और a minus b whole square का ये वाला फॉर्मूला कैसे आया, एकदम सिंपल है। देखो यहाँ पर आप अगर यहाँ पर, यहाँ पर देखो x plus y multiply by x plus y, या आप चाहिए तो इसको a plus b multiply by a plus b समझ सकते हो। तो ये जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको a plus b whole square का फॉर्मूला जो है वो मिलेगा आपको, ठीक है। अगर आप इसकी जगह समझ लो a plus b multiply by a plus b, इसको सॉल्व करोगे तो आपको आपका फॉर्मूला मिल जाएगा। क्लियर है। और सेम तरीके से जो आपका a minus b whole square का जो फॉर्मूला है वो भी वैसे ही मिलता है। यहां पर आप देखो, यहां पर आपको किसको मल्टीप्लाई करना है, a minus b multiply by a minus b, जैसे कि यहां पर आपको दिखाया गया है। ए माइनस बी स्क्वायर क्या होता है, a minus b multiply by a minus b. जब इनको आप सॉल्व करोगे तो आपको a square minus two a b plus b square ये वाला फॉर्मूला मिलेगा। क्लियर, कंफ्यूज मत हो, बस इतना आपको याद रखना है ये फॉर्मूला। अब हम क्या करते हैं, चलते हैं प्रैक्टिस सेट की तरफ, एक एक करके सॉल्व करते हैं, आपको सब अच्छे से समझेगा। तो पहला क्या है हमें एक्सपांड। फर्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारा, five a plus b whole square. तो हम नोटबुक की तरफ चलते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखो हमारा पहला क्वेश्चन है five a plus six b whole square. अभी देखो हमारा फॉर्मूला क्या है, a plus b whole square वाला फॉर्मूला लगने वाला है, क्योंकि अगर आप अगर इसको ए समझ लो और इसको बी समझ लो तो क्या हो जाएगा, a plus b whole square हो गया ना। तो a plus b whole square वाला फॉर्मूला यहां पर लगने वाला है, ठीक है। हम यहां पर लिखते हैं सॉल्यूशन।
तो हमारा a plus b whole square जो फॉर्मूला है वो क्या बोलता है, चलो पहली बार हम कर रहे हैं तो मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ फॉर्मूला, अगली बार से हम नहीं लिखेंगे। ओके, हर सम में आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। तो देखो जैसे अब कि आपको मालूम है a plus b whole square, ये ऐसे एक्सप्रेशन है a plus b whole square, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा। तो इसका फॉर्मूला क्या है, ए स्क्वायर, मतलब कि ये वाला फर्स्ट वाला ए स्क्वायर, फिर क्या प्लस टू ए बी, तो two multiply by A multiply by B, ठीक है, फिर प्लस क्या आएगा बी स्क्वायर। तो अब इस फॉर्मूले से अगर हम सॉल्व करने जाए हमारा पहला वाला एक्सप्रेशन तो कैसे होगा, यहाँ पर देखो समझ लो ये आपका है five A plus six B whole square. अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, पहले क्या हमारा फॉर्मूला क्या बोलता है ए स्क्वायर, तो हमने इसको ए माना है तो हमारा क्या आएगा फाइव ए का स्क्वायर, ठीक है, फिर बीच में प्लस की साइन, साइन आ रही है तो plus two, two multiply by A, तो हमारा ए क्या है फाइव ए, ये हमारा ए है तो multiply by five A multiply by क्या है बी है, तो बी हमारा क्या है, ये हमारा बी है, क्या है सिक्स बी है, क्लियर। फिर क्या आ रहा है बीच में प्लस की साइन आ रही है बी स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है इसमें से ये हमारा बी है, ये ए है ये बी है, ठीक है, बी क्या हमारा सिक्स बी, ये सिक्स बी का स्क्वायर। क्लियर हो गया, समझ में आया आपको ये कैसे किया है। अब देखो अभी हम क्या करेंगे, इनको सॉल्व करेंगे, इक्वल टू का साइन फाइव ए स्क्वायर, मतलब कि हमें इसका फाइव ए होल स्क्वायर, इसका हमें स्क्वायर निकालना है। तो देखो फाइव का स्क्वायर क्या आता है ट्वेंटी फाइव, और ए का स्क्वायर निकालोगे क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, तो हमें यहाँ पर क्या मिला twenty five A square plus का साइन ये वाला। अब देखो इसे हमें मल्टीप्लाई करना है, टू फाइव ज़ार क्या होता है टेन, टेन सिक्स ज़ार क्या होता है सिक्सटी, ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं सिक्सटी। अब क्या बचता है ए बी, तो ए बी मल्टीप्लाई होंगे क्योंकि दोनों अलग अलग हैं तो एक दोनों एक दूसरे से मल्टीप्लाई नहीं हो पाएंगे, तो हम डायरेक्ट दोनों को लिख देंगे सिक्सटी ए बी। अगर ये दोनों ए ए रहता तो A multiply by A, A square हो जाता, अगर दोनों बी बी रहता तो B multiply by B, B square हो जाता। क्योंकि दोनों अलग अलग है तो इसके लिए मल्टीप्लाई नहीं होंगे, वो हमने एज इट इज यहाँ पर लिख दिया है। अब प्लस का साइन, यहाँ पर क्या है सिक्स बी स्क्वायर, इसका सिक्स बी होल स्क्वायर, इसका हमें क्या करना है स्क्वायर निकालना है, तो सिक्स का स्क्वायर क्या होता है थर्टी सिक्स, बी का स्क्वायर क्या होगा बी स्क्वायर। बताओ कितना सिंपल था, एकदम इजी है ये, खाली आपको डिफिकल्ट लगता है, ये है नहीं डिफिकल्ट, ठीक है। बस आप इसको सॉल्व करते जाओ, आप जहां तीन से चार सम करोगे ऐसे टाइप का कोई आपको क-, क-, कितना भी हार्ड सम दे दे आप इजीली सॉल्व कर लोगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। चलो अभी चलते हैं हम सेकंड वाले पर, देखते हैं सेकंड में हमें क्या दिया गया है।
तो यहाँ पर देखो सेकंड में हमें दिया गया है a upon two plus b upon three whole square. इसमें भी सेम फॉर्मूला आएगा, समझ लो ये वाला ए हमारा है, ठीक है, इसको हमने ए समझ लिया और इसको बी समझ लिया, तो क्या है a plus b whole square, तो वही वाला हमारा फॉर्मूला आएगा a plus b whole square का। तो चाहिए तो आप बोलो तो मैं एक बार फॉर्मूला वापस लिख देता हूँ यहाँ पर। ये आपको बार बार फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, मैं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख रहा हूँ, आपको नहीं लिखना है। तो देखो हमारा a plus b whole square का फॉर्मूला क्या होता है, a square plus two multiply by a multiply by b plus b square, ये हमारा फॉर्मूला होता है। क्लियर? अभी हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, हम इस फॉर्मूले के हिसाब से हमारा सम सॉल्व करने वाले हैं। तो ठीक है, तो क्या हमें दिया गया था, हम एक काम करते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं वापस, क्या था हमें, a upon two plus b upon three whole square equal to का साइन। क्या फॉर्मूला हमारा है, ए स्क्वायर, तो ए इसमें क्या है, ये हमारा ए है, तो मतलब कि ए अपॉन टू का स्क्वायर हमें निकालना है, प्लस क्या है टू मल्टीप्लाई बाय क्या है आपका ए, फिर मल्टीप्लाई बाय बी, ठीक है। तो हमारा ए यहाँ पर क्या है, ए अपॉन टू, ये हमारा ए है, तो two multiply by a upon two multiply by b हमारा क्या है, बी अपॉन थ्री, तो multiply by b upon three, ठीक है। फिर क्या आता है प्लस बी स्क्वायर, तो प्लस बी क्या हमारा, ये ए हमने कंसिडर किया, ये हमारा बी है, तो प्लस बी स्क्वायर हमारा क्या है, बी अपॉन थ्री, ये हमारा बी स्क्वायर है, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान से देखना आप, इक्वल टू का sign, a upon two, a upon two इसका स्क्वायर क्या आएगा, देखो ए जो आपका है इसका स्क्वायर ए स्क्वायर रहेगा अपॉन टू, टू का स्क्वायर क्या होगा फोर, तो ए स्क्वायर अपॉन फोर ये हमने निकाल दिया, इसका स्क्वायर प्लस का साइन। अब यहां पर ध्यान से देखो मैं क्या करने जा रहा हूं, ये two multiply by a upon two multiply by b upon three है ना, तो देखो ये टू और ये टू कट हो गया, ठीक है, कट हो गया। डिनोमिनेटर में एक टू था और न्यूमिनेटर में टू था, दोनों एक दूसरे से कट हो गए। अब बचता क्या है, a multiply by b upon three, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ए मल्टीप्लाई बाय बी, दोनों अलग अलग टर्म है, इसके लिए मल्टीप्लाई नहीं होंगे, दोनों एज इट इज हम ए बी लिख सकते हैं। अपॉन डिनोमिनेटर में क्या बचा था हमारा, थ्री बचा था, तो ये डिनोमिनेटर में थ्री आ जाएगा। क्लियर, समझ गया। अब प्लस का साइन आएगा, क्या था हमारा बी अपॉन थ्री, इसका भी स्क्वायर निकालना है, तो बी का स्क्वायर हमारा रहेगा बी स्क्वायर अपॉन थ्री का स्क्वायर हमारा क्या होगा, थ्री का स्क्वायर निकालना मतलब कि देखो पावर में जितनी बार नंबर दिया रहता है उतनी बार इसको मल्टीप्लाई करना, तो थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री क्या हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ार नाइन। क्लियर हो गया। तो ये हमारा सेकंड वाला आंसर, एकदम सिंपल था कि नहीं। इसी तरीके से आपको सारे सॉल्व करने हैं। अब हम चलते हैं थर्ड वाले पर, देखते हैं थर्ड में क्या दिया गया है।
तो यहाँ पर देखो थर्ड में आपको क्या दिया गया है, two P minus three Q whole square. तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो कौन सा वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा, यहाँ पर हम सब इसको ए कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है, और ये बी है, ओके। तो क्या हो जाएगा, A minus B whole square. यहाँ पर कौन सा वाला फॉर्मूला आ रहा है, A minus B whole square, clear. बाकी सब में हमने चेक किया था क्या फॉर्मूला आ रहा था, देखो इसको ए लिया इसको बी लिया तो A plus B whole square का फॉर्मूला आ रहा था। यहाँ पर क्या आएगा, अगर हम इसको ए समझे इसको बी समझे तो A minus B whole square का फॉर्मूला आ रहा है। तो समझ गए आप कौन सा वाला फॉर्मूला लगने वाला है। तो हम यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं। अभी यहाँ पर सोल्यूशन लिखते हैं। सबसे पहले मैं आपको फॉर्मूला लिख के दिखा देता हूँ क्या फॉर्मूला है हमारा, A minus B whole square. इसका फॉर्मूला क्या है, ए स्क्वायर माइनस, देखो A plus B whole square में क्या आ रहा था, यहाँ पर प्लस आ रहा था, यहाँ पर माइनस आएगा। फॉर्मूला सेम रहेगा, सिर्फ पहला जो प्लेस रहेगा वहां पर माइनस आएगा, दूसरी जगह प्लस ही आएगा। तो हमारा फॉर्मूला क्या आएगा, A square minus two A B, मतलब two multiply by A multiply by B plus B square. Clear हो गया, समझ गया आप। अब हम इस फॉर्मूले की हेल्प से इसको सॉल्व करेंगे। हमारा जो एक्सप्रेशन है क्या है यहाँ पर, उसको वापस लिख ले, लिख लेते हैं, two P minus three Q whole square equal to का साइन ए स्क्वायर। तो हमारा ए इसमें से क्या है, दोनों में से पहला वाला ए है, दूसरा वाला बी है। तो पहला वाला क्या है, टू पी है, तो मतलब कि टू पी का स्क्वायर हमें निकालना है, टू पी का स्क्वायर। फिर क्या है, माइनस का साइन है, तो माइनस टू मल्टीप्लाई बाय, क्या मल्टीप्लाई होगा, multiply by A multiply by B. Two से हमें multiply by A multiply by B करना है। तो हमारा ए क्या है इसमें, टू पी ए है पहला वाला, तो multiply by two P multiply by हमारा बी क्या है, थ्री क्यू, तो multiply by three Q. Clear. फिर क्या आ रहा है, प्लस का साइन, तो प्लस बी स्क्वायर, तो बी क्या है हमारा, थ्री क्यू, ये बी है हमारा, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री क्यू का स्क्वायर। अभी हमें इसे सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ पर टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है। देखो टू का स्क्वायर निकालना मतलब कि पावर में क्या दिया रहता है वही आप देखो, ये पावर में टू है तो हम इसको स्क्वायर बोलते हैं, पावर में थ्री रहता है हम क्यूब बोलते हैं, ठीक है, पावर में फोर है तो हम तो रेज टू फोर बोलते हैं, अगर टू रहा तो हम स्क्वायर बोलते हैं, थ्री रहा तो हम क्यूब बोलते हैं। क्लियर। तो क्योंकि पावर में टू है तो मतलब कि टू को खुद से दो बार मल्टीप्लाई करना, टू मल्टीप्लाई बाय टू, दो बार मल्टीप्लाई हुआ तो टू टू ज़र क्या होगा, फोर, तो टू का स्क्वायर आता है फोर, पी का स्क्वायर क्या आएगा, पी स्क्वायर माइनस, अब देखो यहां पर two multiply by two multi two P multiply by three Q, ऐसे आपको मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम नंबर्स जो है उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। टू टू ज़र क्या होगा आपका फोर, ठीक है, फोर थ्री ज़र आपका क्या होगा ट्वेल्व। जितने भी नंबर है सबको हम मल्टीप्लाई कर लिया, देखो टू टू ज़र फोर, फोर थ्री ज़र ट्वेल्व, यहाँ पर ट्वेल्व लिख देते हैं। उसके बाद क्या आता है हमारा पी। अब देखो जो हमारा वेरिएबल यहाँ पर क्या बचा हुआ है, पी और क्यू, ठीक है, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे। नंबर को हमने सबने सबको मल्टीप्लाई करके लिख दिया है। तो पी मल्टीप्लाई बाय क्यू, क्योंकि दोनों अलग अलग है, ये पी है ये क्यू है, तो मल्टीप्लाई नहीं होंगे, ये एज इट इज यहाँ पर आ जाएंगे। तो तू यहाँ पे आएगा पी Q, clear, P multiply by Q ऐसे लिख दिया। फिर देखो इसको सॉल्व कर दिया हमने, अब आगे बढ़ते हैं, प्लस थ्री क्यू स्क्वायर, तो प्लस थ्री का स्क्वायर क्या होता है, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री का स्क्वायर निकालना मतलब कि पावर में टू है ना, थ्री का स्क्वायर निकालना मतलब थ्री खुद से दो बार मल्टीप्लाई होगा, तो थ्री थ्री ज़ार नाइन, तो यहाँ पर नाइन, फिर क्यू का स्क्वायर क्या होगा, क्यू स्क्वायर। सिंपल, क्या मिला यहाँ पर हमें, four P square minus twelve P Q plus nine Q square, एकदम सिंपल था। अब चलते हैं फोर्थ वाले पर, देखते हैं फोर्थ में क्या दिया गया है आपको। यहाँ पर देखो, तो देखो फोर्थ में हमें दिया गया है यहाँ पर x minus two upon x whole square. तो यहाँ पर देखो क्या फॉर्मूला यूज होगा, आप तो देख के समझ ही गए होंगे। ये समझ लो हमारा a है, ये b है, तो क्या होगा, a, देखो पहला वाला टर्म आपको a कंसीडर करना है ये, और दूसरा वाला आपको b कंसीडर करना है, ठीक है। तो a बीच में क्या माइनस बी होल स्क्वायर हो रहा है, तो मतलब क्या फॉर्मूला लगेगा यहाँ पर, a minus b whole square वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं फॉर्मूला क्या है, a minus b whole square, इसका फॉर्मूला क्या है, a square minus two A B, मतलब कि two multiply by A multiply by B plus B square, ठीक है। ये हर सम में आपको नहीं लिखना है, अगर आप लिखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं अगर लिख दोगे कुछ प्रॉब्लम नहीं, नहीं आप लिख भी सकते हो। मैं सिर्फ आपको समझे फॉर्मूला याद हो इसके लिए हर सम में लिखते जा रहा हूँ, क्लियर। चलो अभी क्या हमारा देखो यहाँ पर एक्सप्रेशन था x minus two upon x whole square, तो यहाँ, यहाँ पर हम लिख देते हैं क्या था, x minus two upon x whole square. Formula क्या है हमारा, ए स्क्वायर, तो ए हमारा क्या है, एक्स हमारा ए है पहला वाला, तो हमारा x square minus two multiply by किससे मल्टीप्लाई होगा, ए बी, तो टू मल्टीप्लाई बाय ए हमारा ए क्या है, एक्स है, तो two multiply by x multiply by b हमारा टू अपॉन एक्स है, तो two upon x plus b square, तो बी क्या है हमारा टू अपॉन एक्स, तो इसका स्क्वायर टू अपॉन एक्स का स्क्वायर। क्लियर हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं, चलो यहां पर इक्वल टू का साइन डालते हैं, एक्स स्क्वायर, तो एक्स का स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर रहेगा, माइनस, अब देखो यहां पर, यहां पर देखो एक्स है नीचे डिनोमिनेटर में और न्यूमरेटर में एक्स है। अगर डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में सेम वेरिएबल या सेम नंबर रहा तो कट हो जाएगा। जैसे कि पीछे अगर आप देखोगे मैंने क्या किया था, डिनोमिनेटर में मतलब कि नीचे टू नंबर था और न्यूमरेटर मतलब ऊपर भी टू नंबर था, ठीक है, तो दोनों कट हो गए। सेम तरीके से यहां पे डिनोमिनेटर में एक्स है, न्यूमरेटर में एक्स है, दोनों सेम सेम है ऊपर नीचे, तो ये दोनों कट हो जाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास बचता क्या है अभी, हमारे, हमारे पास बचा है two multiply by two, x x तो गए, तो टू मल्टीप्लाई बाय टू क्या हो जाएगा, फोर, फिर क्या है, प्लस टू अपॉन एक्स का स्क्वायर, तो प्लस टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर अपॉन एक्स का स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर। सिंपल था कि नहीं एकदम, I know एकदम इजी है, आप इजीली सॉल्व कर रहे होगे। अब हम चलते हैं फिफ्थ वाले पर। तो देखो फिफ्थ में आपको क्या दिया गया है, यहां पर देखते हैं हम। तो यहां पर अगर आप फिफ्थ में देखोगे आपको दिया गया है A X plus B Y whole square. यहां पर देखो आपको कंफ्यूज जरा भी नहीं होना है, जो ट्रिक मैं बताया यूज करने के लिए वही आपको यूज करना है। इसमें पहले वाले का आप ए समझ लो, दूसरे वाले को आप बी समझ लो, तो क्या हो जाएगा, अगर हमने इसको ए समझा है इसको बी समझा है तो A plus B whole square, तो फॉर्मूला कौन सा आएगा, A plus B whole square, यही वाला फॉर्मूला आएगा। तो हम क्या करते हैं, पहले हम अपना फॉर्मूला लिख लेते हैं यहाँ पर, A plus B whole square, इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square plus two multiply by A multiply by B, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। देखो टू ए बी भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे हम अपना सम सॉल्व करते हैं, प्लस बी स्क्वायर, ये फॉर्मूला हमारा हो गया। अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो हम यहाँ पर एक्सप्रेशन क्या दिया गया था, यहाँ पर देखो A X plus B Y whole square. अब फॉर्मूले के हिसाब से सॉल्व करते हैं, ए स्क्वायर, तो पहला वाला हमारा ए होता है, तो पहला क्या है ए एक्स, तो मतलब कि ए एक्स का स्क्वायर निकलेगा, प्लस क्या है two multiply by A multiply by B, तो टू मल्टीप्लाई बाय ए हमारा क्या है इसमें से ये वाला ए है पहला वाला, तो ए एक्स है, तो मल्टीप्लाई बाय ए एक्स, फिर मल्टीप्लाई बाय बी, बी क्या हमारा बी वाई है, तो multiply by B Y plus B square, तो बी हमारा क्या है ये वाला बी है बी वाई, तो इसका स्क्वायर निकलेगा बी वाई का स्क्वायर, ठीक है। तो इक्वल टू का sign A A X whole square, तो इसका स्क्वायर क्या निकलेगा बताओ, यहां पर देखो आप ध्यान से, ए का स्क्वायर क्या आएगा, ए स्क्वायर आएगा। कभी भी कोई भी वेरिएबल दिया रहेगा ना, उसका स्क्वायर निकालना है तो पावर में इसका टू आ जाएगा, ठीक है, ऐसे इसका स्क्वायर निकलते हैं। तो एक्स, एक्स का स्क्वायर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा। सिंपल, वेरिएबल का स्क्वायर निकालना एकदम सिंपल है, खाली इसके ऊपर पावर में टू डाल दो। फिर क्या है प्लस का साइन। अब यहां पर देखो, यहां पर टू है और कहीं नंबर है क्या, नहीं है, तो मतलब कि टू किसके साथ भी मल्टीप्लाई कोई नंबर के साथ नहीं आ रहा, तो टू एज इट इज आ जाएगा टू। अब बचता क्या है देखो यहाँ पर A X multiply by B Y, तो देखो ना तो यहाँ पर ए है ना तो यहाँ पर एक्स है, मतलब कि ये एक दूसरे से तो मल्टीप्लाई नहीं हो पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, इनको खाली साथ में लिख देते हैं। तो देखो यहाँ पर ए, ए लिख दिया, तो हम क्या करेंगे, जो टर्म पहले आएगा उसको पहले लिख देते हैं, ए और बी। देखो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, रुक जाओ अभी, हम पहले सिंपली लिख देते हैं ए एक्स और बी वाई, बी वाई ऐसे लिख दिया हमने। उसके बाद प्लस बी, देखो ये मैंने सिंपली लिख दिया, जो था वही उठा के लिख दिया क्योंकि आपस में मल्टीप्लाई नहीं होंगे। तो देखो ये टू था, किसी के साथ मल्टीप्लाई नहीं होगा तो एज इट इज आ गया। और देखो ये जो हमारा मल्टीप्लिकेशन में दूसरा वाला जो वेरिएबल है ना तो यहाँ पर ए है ना तो यहाँ पर एक्स है, इसके लिए A x B y same to same आ गया नीचे, ठीक है। फिर क्या बचता है, प्लस बी वाई स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर निकालना है तो बी का स्क्वायर क्या आएगा, बी स्क्वायर, और वाई का स्क्वायर क्या आएगा, वाई स्क्वायर, ठीक है। इक्वल टू, इसको सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं हम कैसे, देखो a square x square same आएगा प्लस टू, अब देखो ए के बाद क्या आएगा, बी आएगा, तो हम क्या करेंगे, ए के बाद बी को लिखेंगे, तो ए बी, फिर क्या आएगा, एक्स लिख देंगे हम, एक्स वाई, इस तरीके से आप लिख सकते हो। जो हमारा ए बी सी डी में जो लेटर पहले आता है ना उसको पहले लिख दो, ए पहले आता है इन सब में से, फिर उसके बाद क्या आता है, बी आता है तो बी लिख दो, उसके बाद क्या आता है, एक्स आता है एक्स लिख दो, फिर आखिरी में वाई आता है वाई लिख दो। ये सिंपल है, खाली सिंप्लीफाई करना है, इसमें कुछ सॉल्व नहीं करना है। इस तरीके से सिंप्लीफाई करते हैं, plus B square Y square, ठीक है। तो हमारा ये हो गया यहाँ पर फिफ्थ वाला। अब हम चलते हैं हमारे सिक्स्थ वाले पर। तो यहाँ पर देखो सिक्स्थ वाले में आपको क्या दिया गया है, तो यहाँ पर देखो हमें सिक्स्थ में दिया गया है seven m minus four whole square. तो अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे भी कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होने वाला है, इसको ए कंसिडर करो, इसको बी, तो a minus b whole square, कौन सा फॉर्मूला लगेगा हमारा, a minus b whole square. तो क्या फॉर्मूला आता है, a square minus two a b, आप बोल सकते हो two, two multiply by a multiply by b plus b square, ठीक है। फॉर्मूला आपको याद रखना है, इसके लिए बार बार मैं लिख रहा हूं, क्लियर। तो अब हम इसे सॉल्व करते हैं। तो देखो हमारा क्या एक्सप्रेशन था, seven m minus four whole square equal to, formula apply करते हैं, ए स्क्वायर, तो हमारा ए फर्स्ट वाला है तो सेवन एम का स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, seven m square minus two multiply by a, तो ए क्या हमारा है, सेवन एम है, तो multiply by seven m multiply by b, b क्या हमारा है बताओ, बी हमारा है फोर, तो मल्टीप्लाई बाय फोर, क्लियर हो गया। अब क्या आएगा यहाँ पर, प्लस बी स्क्वायर, तो प्लस बी स्क्वायर, बी हमारा क्या है, ये वाला बी है फोर, तो फोर का स्क्वायर, ठीक है। अभी इसे सॉल्व करते हैं, यहाँ पर देखो इक्वल टू का साइन डालो, सेवन का स्क्वायर क्या होता है forty nine, seven seven zero क्या होता है फोर्टी नाइन, तो सेवन का स्क्वायर होगा फोर्टी नाइन, एम का स्क्वायर क्या होता है एम स्क्वायर माइनस, अब देखो ये जो two multiply by a multiply by b था ना, इसमें जितने नंबर है पहले उनको मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। टू सेवन जार आपका होगा फोर्टीन, फोर्टीन फोर जार आपका हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ पे हम लिखते हैं फिफ्टी सिक्स अब जो लास्ट में वेरिएबल बचते हैं उनको मल्टीप्लाई करो। तो देखो वेरिएबल अगर आप देखोगे सिर्फ एक ही है, एम, इसके अलावा नहीं है, ठीक है। तो मतलब कि हमारा एम एज इट इज आ जाएगा। अगर कोई और वेरिएबल रहता है उसके साथ मल्टीप्लाई होता है, तो हमें मिला फिफ्टी सिक्स एम प्लस का साइन ये वाला। अब क्या फोर का स्क्वायर, तो फोर का स्क्वायर क्या होता है, फोर फोर सिक्सटीन। क्लियर हो गया। तो हमारा इसका आंसर क्या है, forty nine m square minus fifty six m plus sixteen. अभी हम सेवेंथ वाला देखते हैं। देखो सेवेंथ में क्या आपको दिया गया है, तो यहाँ पर देखो आपको सेवेंथ में दिया गया है x plus one upon two whole square. Simple, जैसा मैंने आपको बोला है वैसा आप चेक करो कौन सा फॉर्मूला यूज होगा। हम इसको पहले वाले को ए ले रहे हैं, दूसरे वाले को बी ले रहे हैं, तो ए बीच, बीच में क्या साइन है, प्लस बी होल स्क्वायर। तो a plus b whole square का फॉर्मूला यहां पर लगने वाला है। तो a plus b whole square का फॉर्मूला हम चलो लिख लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ओके, तो यहां पर देखो a plus b whole square, यही वाला फॉर्मूला लगेगा। तो क्या इसका फॉर्मूला है, a square plus two a b plus b square. Clear. चलो अभी लिखते हैं हम यहाँ पर। पहले हम क्या करेंगे, एक्सप्रेशन एक और बार लिख लेते हैं। क्या है हमारा, x plus one upon one upon two whole square. Okay, अब इक्वल टू का साइन डालते हैं। अभी देखो हमारा फॉर्मूला क्या है, ए स्क्वायर। तो ए हमारा क्या है, पहला वाला हमारा ए है, तो मतलब कि एक्स का हमें स्क्वायर निकालना है, प्लस क्या है, two multiply by a, a हमारा क्या है, एक्स है, तो मल्टीप्लाई बाय एक्स होगा। फिर क्या है, मल्टीप्लाई बाय बी, बी हमारा क्या है, वन अपॉन टू है, और मल्टीप्लाई बाय वन अपॉन टू होगा। फिर क्या है, प्लस का साइन है, तो प्लस बी स्क्वायर, बी हमारा क्या है दोनों में से, ये वाला बी है, तो प्लस वन अपॉन टू का स्क्वायर। क्लियर। अब इसे सॉल्व करते हैं, लास्ट स्टेप जाते हैं हम, इसके बाद हमारा कंप्लीट होगा ये वाला सम। एक्स का स्क्वायर क्या होता है बताओ, एक्स स्क्वायर आएगा प्लस, अब देखो यहां पर वापिस अगर आप देखोगे तो क्या हो रहा है, न्यूमरेटर में जो नंबर है टू, सॉरी जो डिनोमिनेटर में नंबर है टू, हमारा न्यूमरेटर में भी वही नंबर है, तो ये टू कैंसिल, ये टू कैंसिल। क्लियर। बचता क्या है अब ऊपर, एक्स मल्टीप्लाई बाय वन, नीचे वाला टू कैंसिल, ऊपर वाला टू कैंसिल हो गया। अब एक्स मल्टीप्लाई बाय वन बचा है, तो एक्स को वन से मल्टीप्लाई करो क्या मिलेगा, एक्स ही मिलेगा। प्लस अब देखो ये क्या है, one upon two whole square, तो यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे इसको, इसका स्क्वायर निकालेंगे, तो वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, अपॉन टू का स्क्वायर क्या आएगा, टू टू ज़ार फोर। क्लियर हो गया कैसे हमने इसको सॉल्व किया है। हमें क्या आंसर मिला इसमें, x square plus x plus one upon four. Simple था कि नहीं एकदम। चलते अभी लास्ट वाले पर, ये हमारे क्वेश्चन वन के। तो देखो यहाँ पर आपको क्या दिया गया है लास्ट वाले में, तो यहाँ पर देखो एट्थ में आपको दिया गया है a minus one upon a whole square. यहाँ पर भी वही ट्रिक यूज करो जैसे मैं करते आया हूँ। पहले वाले को हम ए समझ रहे हैं, वैसे तो ए है ही पहले से इसमें, दूसरे वाले को हम बी समझ रहे हैं। तो क्या है, ए बीच में साइन क्या आ रहा है माइनस का, बी होल स्क्वायर, मतलब कौन सा फॉर्मूला लगेगा, a minus b whole square, ये वाला फॉर्मूला लगने वाला है। तो हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम क्या करते हैं, फॉर्मूला लिख लेते हैं ताकि हमें अच्छे से याद रहे। तो a minus b whole square का फॉर्मूला क्या है, a minus b whole square, इसका फॉर्मूला क्या है, a square minus two a b या two multiply by a multiply by b plus b square. ये हमारा फॉर्मूला है a minus b whole square का फॉर्मूला। क्लियर। अब इसे हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखो वापिस ये लिख लेते हैं हम, क्या है, a minus one upon a whole square equal to, ठीक है, सबसे पहले हमारा क्या आएगा, ए स्क्वायर। तो ए क्या है यहाँ पर, ए तो खुद ए ही है, तो इसके लिए हमारा ए ही आ जाएगा। तो ए का स्क्वायर हमें निकालना है, minus two multiply by a, a हमारा क्या है, ए खुद ही ए है, तो multiply by a multiply by b, तो बी क्या हमारा है, वन अपॉन ए है, तो यहाँ पर वन अपॉन ए, ठीक है। फिर क्या है, प्लस बी स्क्वायर, बी क्या है हमारा, वन अपॉन ए, पहला वाला ए है, दूसरा वाला बी है, प्लस वन अपॉन ए का स्क्वायर। क्लियर हो गया। अभी इसको हम सॉल्व करते हैं, हमारा फाइनल आंसर मिल जाएगा। ए का स्क्वायर क्या आएगा, ए स्क्वायर ही आएगा। देखो वेरिएबल का स्क्वायर निकालना मतलब खाली पावर में टू डाल दो, बस उसका स्क्वायर निकल जाता है। माइनस टू, अब देखो वापस यहाँ पर वही चीज हो रही है जो हम करते आए हैं, डिनोमिनेटर में ए, न्यूमरेटर में ए, तो ये दोनों कैंसिल, ठीक है। बचता क्या है अभी ऊपर, टू मल्टीप्लाई बाय वन, नीचे का ए ऊपर का ए कैंसिल हो गया, तो टू मल्टीप्लाई बाय वन क्या होगा, टू ही रहेगा, तो आपको मिलेगा two plus one upon a का स्क्वायर क्या आएगा, वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, अपॉन ए का स्क्वायर आपको क्या मिल जाएगा, ए स्क्वायर। मैं आपको बोला ना वेरिएबल का स्क्वायर निकालना मतलब क्या होता है, उसको खाली पावर में टू डाल देना। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया एट्थ वाला, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पूरा कंप्लीट हो गया। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पर, ठीक है। तो देख, देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या दिया गया है। तो यहाँ पर देखो, अगर आप क्वेश्चन नंबर टू में देखोगे आपको क्या दिया गया है, which of the options given below is the square of the binomial eight minus one upon x. तो हमें यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि जो नीचे ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से ये जो बाइनोमियल दिए गए इसका स्क्वायर कौन है। देखो बाइनोमियल मतलब क्या होता है, जिसमें दो टर्म रहे, तो इसमें देखो एक वाला ये टर्म है, एक वाला ये, दो टर्म है, तो इसको हम बाइनोमियल बोलते हैं। क्लियर, दो टर्म है, एक ये है एक ये है, एट पहला वाला टर्म, वन अपॉन एक्स दूसरा वाला टर्म, ये हो गया बाइनोमियल, दो टर्म है। तो हमें क्या बोल रहे हैं, इसका स्क्वायर इनमें से कौन सा ऑप्शन है। तो इसका स्क्वायर निकालना मतलब समझिए क्या है, eight minus one upon x का होल स्क्वायर हमें निकालना है, ठीक है। उसके बाद मालूम पड़ेगा इन सब में से कौन सा इसका स्क्वायर है। क्लियर। तो हम क्या करेंगे, eight minus one upon x इसको सॉल्व करेंगे। तो चलो हम चलते हैं अपनी नोटबुक की तरफ, वहां पर हम इसको सॉल्व करते हैं, फिर चेक करेंगे इसमें से कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। चलो चलते हैं नोटबुक की तरफ।
तो अभी हम करने वाले हैं हमारा सेकंड वाला। तो देखो हमारा क्वेश्चन क्या था कि हमें पता करना है eight minus one upon x इसका स्क्वायर उस ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट वाला है। तो ये जानने के लिए हमें पहले इसका स्क्वायर निकालना पड़ेगा। तो इसका स्क्वायर निकालना मतलब कि eight minus one upon x का होल स्क्वायर निकालना। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे आपका वही फॉर्मूला यूज हो रहा है जो हम अब तक करते आए हैं। इसको ए समझ लो, इसको बी समझ लो। तो क्या है, ए बीच में साइन किया माइनस बी होल स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला हमारा लगेगा। तो हम यहाँ पर एक तरीके से लिख सकते हैं, अगर आप चाहो तो फॉर्मूला लिख के स्टार्ट कर सकते हैं इसको सॉल्व करना। तो हमारा फॉर्मूला क्या है, a minus b whole square का फॉर्मूला हमारा है a square minus two a b plus b square. इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें मालूम पड़ जाएगा हमारा आंसर क्या है। तो हम यहाँ पर वापस लिख लेते हैं हमारा क्या एक्सप्रेशन था यहाँ पर, eight minus one upon x, तो eight minus one upon x का होल स्क्वायर इक्वल टू का साइन, ए स्क्वायर फॉर्मूला क्या है, a minus b whole square का ए स्क्वायर, तो ए हमारा पहला वाला है तो एट का square minus two multiply by a, तो ए क्या हमारा है पहला वाला एट ही हमारा ए है, तो eight multiply by b, b हमारा दूसरा वाला है वन अपॉन एक्स, तो यहाँ पर one upon x plus b square, b हमारा क्या है दूसरा वाला है ये वन अपॉन एक्स, यहाँ पर वन अपॉन एक्स का होल स्क्वायर। क्लियर, इसको सॉल्व करते हैं हम, हमारा हमें हमारा हमारा आंसर मिल जाएगा। क्लियर, तो चलो यहाँ पर सॉल्व करते हैं। एट का स्क्वायर क्या आता है सिक्सटी फोर, एट एट ज़ार क्या होगा सिक्सटी फोर माइनस, अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर डिनोमिनेटर में एक्स है, न्यूमरेटर में तो एक्स है ही नहीं, मतलब इस बार कैंसिलेशन नहीं होगा, हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले सारे नंबर को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो टू मल्टीप्लाई बाय एट क्या होगा sixteen, sixteen multiply by one क्या होगा सिक्सटीन ही रहेगा। तो हमें यहाँ पर क्या मिलने वाला है सिक्सटीन, तो ऊपर हम लिख देते हैं सिक्सटीन। अब ऊपर क्या कोई वेरिएबल है ए बी सी डी या एक्स वाई जेड कुछ भी है? नहीं, कुछ भी नहीं है, तो मतलब कि हमारा ऊपर सिक्सटीन ही रहेगा। नीचे क्या है एक्स अकेला, तो नीचे एक्स आ जाएगा। फिर क्या प्लस का साइन है, प्लस का साइन। अब वन अपॉन एक्स का स्क्वायर निकालना है, तो वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, अपॉन एक्स का स्क्वायर क्या रहेगा एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो हमें यहां पर क्या मिल गया है sixty four minus sixteen upon x plus one upon x square, ये हमारा फाइनल आंसर है। तो अगर आप अपनी नोटबुक में देखोगे, सॉरी टेक्स्ट बुक में देखोगे, तो आपका जो फाइनल आंसर जो आ रहा है क्या आ रहा है sixty four minus sixteen upon x plus one upon x square. तो ये थर्ड वाला हमारा करेक्ट आंसर है। तो आप फाइनल आंसर अब आप कैसे लिख दोगे अपना, यहाँ पर आप इस तरीके से चाहिए तो लिख सकते हो कि the correct option is third, मतलब कि थर्ड वाला हमारा करेक्ट ऑप्शन है। क्लियर। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री पर। टेक्स्ट बुक में देखते हैं क्या दिया गया हमें यहाँ पर। टेक्स्ट बुक में आप देखोगे थर्ड में आपको यहाँ पर बोल रहे हैं of which of the binomial given below is m square n square plus fourteen m n p q plus forty nine p square q square the expansion. तो यहाँ पर देखो हमें क्या बोल रहे हैं कि जो नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें से किसका ये एक्सपांशन है। तो देखो ये जो है एकदम सिंपल है, एकदम ट्रिक यूज करना है यहाँ पर आपको, ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप एक एक करके सॉल्व करने जाओगे तो चार आपको सॉल्व करने पड़ेंगे, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, आपको सिंपली डायरेक्ट आंसर मिल सकता है। सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पर एक फॉर्मूला लग रहा है, क्या है, अगर आप देखोगे ये है हमारा ए स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखोगे ये हमारा है टू ए बी, ये हमारा है बी स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला लग रहा है, दिख रहा है आपको, अगर थोड़ा सा आप देखोगे ध्यान से तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब इसके लिए इसमें से किसको सॉल्व करके ये आया है, अगर ये हमें जानना है, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा कि जो देखो क्या रहता है हमारा ये फॉर्मूला किसका है, सबसे पहले a square plus two a b plus b square, ठीक है, ये किसका फॉर्मूला है हमारा, ये है formula a plus b whole square का फॉर्मूला, ठीक है, सिंपल हमने देख लिया है। अब देखो अगर हमें ये वाला नंबर चाहिए तो सबसे पहले ए के प्लेस पे हमारा एम एन रहना चाहिए, ठीक है, ए स्क्वायर तभी आएगा हमारा ये, और लास्ट में क्या हमारा रहता है बी स्क्वायर, तो बी की जगह पे हमारा क्या रहना चाहिए, ये पी क्यू रहना चाहिए, और साथ में ऐसा नंबर जिसका स्क्वायर निकालने के बाद हमें 49 मिले। सिंपल, एकदम सिंपल है कि नहीं। अब देखो हम इसके हेल्प से हम ऑप्शंस में चलो देखते हैं। सबसे पहला वाला इसको तो सॉल्व करना पड़ेगा, चलो अगर कोई नहीं मिला हम लास्ट में इसको सॉल्व करके देख लेते हैं, पहला वाला छोड़ते हैं। दूसरे वाले पे आप आओगे तो M n minus P q whole square, पहली बात तो ये है जब हम इसका स्क्वायर निकालने जाएँगे तो क्या होगा, ये फॉर्मूला ही हमारे फॉर्मूले से मैच नहीं हो रहा, हमारा तो a plus b whole square है, यहाँ पे तो माइनस है, तो ये तो हो ही नहीं सकता हमारा आंसर, ठीक है। अब सेकंड वाले पर आते हैं, सेकंड वाले में क्या है seven m plus p q, तो हम जब इसका होल स्क्वायर निकालेंगे तो यहाँ पर देखो हमने क्या देखा है, ए स्क्वायर जो हमारा रहेगा वो आएगा एम स्क्वायर एन स्क्वायर, तो यहाँ पर तो नंबर दिया है सेवन, अगर हम इसका स्क्वायर निकालेंगे फॉर्मूला लगाकर, इसका फॉर्मूला लगाकर, तो हमें तो पहले ही fourteen m square n square मिल जाएगा, यहाँ पे फोर्टीन आ जाएगा सेवन का स्क्वायर निकल के, मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता है। अब चलते हैं लास्ट वाले पर। लास्ट वाले पर अगर आप देखोगे आपको दिया गया है m n plus seven p q bracket. अब इसका हम जब स्क्वायर निकालेंगे, ये हमारे, हमें जो वहाँ यहाँ ऊपर दिया गया है एक्सपांशन, इससे बहुत मैच हो रहा है। देखो एम एन है तो जब हम ए स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएँगे तो a square m n square आएगा, फिर टू ए बी जब हम लगाएँगे तो भी देखो ऐसा लग रहा है हमारा आंसर आ सकता है इससे। फिर लास्ट में बी, लास्ट में बी स्क्वायर जब अप्लाई होगा तो पी की स्क्वायर तो आ ही रहा है, और सेवन का स्क्वायर जब निकलेगा फोर्टी नाइन, ये भी तो हमारा आंसर से मैच हो रहा है। तो एक काम करते हैं, इसको सॉल्व करके देख लेते हैं। हमें डाउट ये दोनों में है, ये ज्यादा पास नजदीक लग रहा है हमारे एक्सपांशन के, तो हम पहले इसको सॉल्व करके देख लेते हैं। अगर ये आंसर नहीं रहा तो इसको भी सॉल्व कर दे, करके देख लेंगे। ये दोनों तो डेफिनेटली है ही नहीं हमारा आंसर, ठीक है। तो चलो फोर्थ वाला सॉल्व करते हैं, क्लियर।
ठीक है, तो यहाँ पर देखो हमने क्वेश्चन लिख दिया है फोर्थ वाला, क्या है, M N plus seven P Q whole square. इसको हम चलो सॉल्व करके देखते हैं क्या ये हमारे जो एक्सपांशन दिया गया है उससे मैच हो रहा है या नहीं, वो हम चेक करेंगे। क्लियर? तो हम यहाँ पर क्या फॉर्मूला लगाने वाले हैं, A plus B whole square का फॉर्मूला जो हमने अभी देखा था। क्लियर? तो चलो चाहिए तो फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ आपके लिए। क्या है, A plus B whole square का फॉर्मूला लगेगा, क्या है, A square plus two A B plus B square. ठीक है, तो यहाँ पर देखो अगर आप ध्यान से देखोगे ये वाला हमारा ए रहेगा और सेकंड वाला हमारा बी रहेगा, ऐसे ही रहता है। हम फर्स्ट वाले को ए लेते हैं, सेकंड वाले को बी लेते हैं। तो ये फॉर्मूले के हिसाब से हम इसको सॉल्व करते हैं। क्या है हमारा, पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं वापस, expression M N plus seven P Q equal to A square. तो ए हमारा क्या है, एम एन, ये ए है तो मतलब कि एम एन का स्क्वायर निकलेगा plus two multiply by A. तो ए हमारा क्या है, फर्स्ट वाला हमारा ए हमेशा रहता है तो एम एन है, तो multiply by M N multiply by B, B हमारा क्या है सेवन पी क्यू, ये बी है देखो सेवन पी क्यू, तो multiply by seven P Q, ठीक है, प्लस क्या है बी स्क्वायर। तो बी हमारा क्या है, ये दोनों में से सेकेंड वाला बी रहता है सेवन पी क्यू, तो सेवन पी क्यू का स्क्वायर। क्लियर हो गया। इसको अभी हम सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या हमारा वैसे ही आंसर आएगा सेम टू सेम। यहाँ पर देखो इक्वल टू का साइन, एम एन का स्क्वायर क्या आएगा, M square N square plus two M N multiply by seven P Q. सबसे पहले आपको क्या करना है, इस मल्टीप्लीकेशन में नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लो। तो देखो टू यहाँ पे नंबर नहीं है, यहाँ पे है सेवन, तो टू मल्टीप्लाई बाय सेवन कितना हो जाएगा आपको फोर्टीन। अब देखो वेरिएबल क्या बचते हैं उसको मल्टीप्लाई करो, यहाँ पर एम है यहाँ और एन है, और यहाँ पर ना तो एम है ना तो एन है, मतलब कि ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई नहीं हो जाएंगे, एज इट इज हमें नीचे लिख देना है। तो हम कैसे लिखेंगे यहाँ पर, एम एन और P Q, fourteen M N P Q, कोई भी आपस में मल्टीप्लाई नहीं होगी क्योंकि लाइट टर्म है ही नहीं, इन दो वेरिएबल सेम है ही नहीं। ठीक है, ये हो गया। अब प्लस बी स्क्वायर, तो बी में हमारा देखो बी स्क्वायर मतलब कि सेवन पी क्यू का स्क्वायर निकालना है, तो सेवन का स्क्वायर क्या होगा फोर्टी नाइन, पी का स्क्वायर क्या होगा पी स्क्वायर, क्यू का स्क्वायर क्या होगा क्यू स्क्वायर। क्लियर हो गया। हमें क्या मिला, M square N square plus fourteen M N P Q plus forty nine P square Q square. तो अगर आप देखोगे आपके क्वेश्चन से मैच करके तो क्या आपको सेम आंसर मिल रहा है। ये देखो यहाँ पर क्या था हमारा क्वेश्चन कि M M square N square plus fourteen M N P Q plus forty nine P square Q square, क्या ये इसका एक्सपेंशन है? तो हमें डाउट गया कि हाँ फोर्थ वाला हो सकता है, तो हमने फोर्थ वाले को सॉल्व किया क्योंकि हमने पहले चेक किया कौन सा वाला हो सकता है। तो जब हमने फोर्थ वाले को सॉल्व किया तो अगर आप देखोगे आपका आंसर क्या मिला, एम स्क्वायर एन स्क्वायर, तो यहाँ पर भी देखो M square N square, fourteen M N P Q, यहाँ पर भी fourteen M N P Q plus forty nine P square Q square plus forty nine P square Q square. तो मतलब कि आपका फोर्थ वाला जो ऑप्शन है वही करेक्ट आंसर है आपका। ठीक है, समझ गए आप कितना सिंपल था, आपको एक एक करके सॉल्व नहीं करना पड़ा, मैंने डायरेक्ट आपको करके दिखा दिया। ये ट्रिक से आप भी एग्जाम में कर सकते हो एकदम इजीली। तो कुछ इस तरीके से आप लिख दोगे, क्या लिखोगे, therefore the correct option is fourth. Fourth वाला हमारा करेक्ट ऑप्शन है, ये आपका फाइनल आंसर रहेगा। क्लियर हो गया। अब चलते हैं हम फोर्थ वाले पर। तो देखो फोर्थ वाले में आपको क्या दिया गया है, यहां पर आपको बोल रहे हैं use an expansion formula to find the values. तो यहां पर देखो हमें क्या दिया गया है, 997 का स्क्वायर निकालना है, 102 का स्क्वायर निकालना है, 97 का स्क्वायर निकालना है, 1005 का स्क्वायर निकालना है। लेकिन हमें क्या करना है, यहाँ पर एक्सपांशन फॉर्मूला यूज करना है, मतलब कि ए प्लस बी स्क्वायर या तो ए माइनस बी स्क्वायर, ये दोनों में से कोई एक फॉर्मूला यूज करके हमें इसका आंसर फाइंड आउट करनी है। तो ये देखो टेंशन मत लो, ये भी एकदम ईजी है, मैं आपको बताता हूँ इसमें करना क्या है। चलो चलते हो नोटबुक की तरफ। तो यहाँ पर देखो हमें पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, 997 का स्क्वायर, इसको हमें सॉल्व करना है लेकिन एक्सपांशन फॉर्मूला यूज करके, मतलब कि A plus B whole square या तो A minus B whole square, दोनों में से एक फॉर्मूला यूज करना है। ठीक है, तो यहां पर देखो मैं लिखता हूं सॉल्यूशन, ध्यान से देखो एक चीज मैं यहां पर जो लिखने वाला हूं, 997 इसको हम लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, थाउजेंड, क्या है, थाउजेंड माइनस थ्री, ठीक है, क्योंकि वन थाउजेंड माइनस थ्री अगर आप करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 997 ही मिलेगा। क्लियर। ये मैंने लिखा क्यों है, ताकि हम एक्सपांशन फॉर्मूला यूज कर पाए। तो अब इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, देखो इसको हम एक्सपांशन, एक्सपांशन फॉर्मूला इस पे लगा सकते हैं। क्या है, 997 का स्क्वायर, ठीक है, इसका जब हमें स्क्वायर निकालना है तो ये किसके इक्वल है, 1000 माइनस थ्री इसके इक्वल है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस तरीके से इसको लिख सकते हैं कि 1000 माइनस थ्री, ये सेम ही है, 1000 माइनस थ्री क्या होगा, यही होगा। तो हम इसका स्क्वायर निकालेंगे। तो हम यहां पर अपना फॉर्मूला कौन सा लगा सकते हैं, ए माइनस बी स्क्वायर का फॉर्मूला लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, ए है, ये हमारा क्या है, बी है। ठीक है, पहला वाला हमारा ए रहता है, सेकंड वाला हमारा बी रहता है। अब हम इस पे हमारा A minus B whole square का फॉर्मूला लगाएंगे, तो इक्वल टू का साइन यहाँ पर, ठीक है। तो देखो अभी इतनी बार हमने फॉर्मूला लिख लिया A minus B whole square, A plus B whole square को आपको याद हो गया होगा। अब हम डायरेक्ट सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखो हमारा A minus B whole square का फॉर्मूला क्या है, ए स्क्वायर, तो मतलब कि ए हमारा क्या है, ये हमारा ए है थाउजेंड, तो मतलब कि यहाँ पर आएगा थाउजेंड का square minus two multiply by A, तो ए हमारा क्या है वन थाउजेंड हमारा ए है, तो multiply by one thousand multiply by B, B हमारा क्या है थ्री है, तो multiply by three plus B square, हमारा बी क्या है थ्री है, तो थ्री का square, clear, equal to का साइन। अब देखो थाउजेंड का स्क्वायर क्या होगा, देखो मैंने बार बार आपको बताया है स्क्वायर निकालना मतलब कि पावर में जितनी बार नंबर है वो नंबर, पावर में जितना नंबर है उतनी बार ये जो नंबर है बेस में वो खुद से मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे थाउजेंड है, पावर में कितना टू है, तो थाउजेंड खुद से दो बार मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, वन थाउजेंड मल्टीप्लाई वन थाउजेंड, दो बार ही आपस में, आपस में मल्टीप्लाई होगा। तो देखो ऐसा नंबर अगर आपको मल्टीप्लाई करने के लिए रहे जिसमें जीरो जीरो रहे, तो आपको सिंपली क्या करना है, पहले दोनों नंबर के पास कितने जीरो है वो उठा के लिख दो। इसके पास तीन जीरो है, इसके पास तीन जीरो है, ये तीन तीन छः जीरो हो गए, इसका तीन इसका तीन जीरो, तो छः जीरो लिख दो, वन टू थ्री फोर, कितना हो गया, one two three four five six, कितने जीरो हमने लिख दिया, one two three four five six zero लिख दिया। अब बचता क्या, हमने जीरो जीरो उठा के लिख दिया, यहाँ पर वन यहाँ पर वन, तो वन मल्टीप्लाई वन कितना होगा, वन ही रहेगा। तो हमें कितना मिल गया यहाँ पर, unit ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, ten lakh मिल गया, तो हमने सिंपली यहाँ पर लिख दिया है। ये हमने सॉल्व कर दिया है, एकदम ईजी था ना। अब चलते आगे, माइनस टू ए बी, ठीक है, तो टू मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड कितना होगा, टू थाउजेंड हो जाएगा। Two thousand multiply by three कितना होगा, सिक्स थाउजेंड हो जाएगा। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, minus six one two three, six thousand, clear. अब आगे चलते हैं, क्या है, प्लस का साइन है तो प्लस थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन होगा, तो यहाँ पर नाइन लिख देते हैं। तो हमें क्या मिल गया यहाँ पर, यहाँ पर हमें ten lakh minus six thousand plus nine मिला, क्लियर। तो अभी इनको सॉल्व करके हमें देखना है क्या हमारा आंसर हमें मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टेन लाख है, माइनस सिक्स थाउजेंड है, फिर प्लस नाइन है, तो हम इसको सॉल्व करते हैं। पहले क्या हमें है, देखो टेन लाख है तो हम यहाँ पर टेन लाख लिख देते हैं। टेन लाख में कितने जीरो आएंगे, सिक्स जीरो, तो one two three four five six, six zero आ गए, सिक्स जीरो आ गए। माइनस क्या है, सिक्स थाउजेंड सबसे पहले, यहाँ पर देखो माइनस सिक्स थाउजेंड है, तो यहाँ पर हम पहले minus six one two three six thousand कर दिया हमने। अब इसको माइनस करते हैं, जीरो माइनस जीरो जीरो ही रहेगा, zero minus zero zero, zero minus zero zero. अब देखो जीरो माइनस सिक्स नहीं होगा क्योंकि ऊपर वाला नंबर नीचे वाले से छोटा है, तो नहीं माइनस होगा। ये अपने बाजू वाले के पास जाएगा बोरो करने, ये बोलेगा मेरे पास कुछ नहीं है, मैं अपने बाजू वाले से मांगता हूँ, ये अपने बाजू वाले के पास जाएगा मांगने, इसके पास भी कुछ नहीं है, ये अपने बाजू वाले से मांगेगा। तो ये जो वन है अपना वन इसको दे देगा, तो खुद ये बन जाएगा जीरो, और ये इसका वन लेके बन जाएगा टेन। अब क्योंकि इसने मांगा था ना इससे, तो ये अपना टेन में से वन इसको देगा, तो ये बन जाएगा टेन और ये वन देके बन जाएगा नाइन। अब देखो ये सिक्स के ऊपर वाले ने मांगा था ना इससे भी, तो ये अपना वन इसको देके बन जाएगा नाइन और ये बन जाएगा टेन, ठीक है। तो टेन माइनस सिक्स कितना होगा आपका, फोर।
नाइन, अब देखो आगे इसके पास नाइन हो गया था तो नाइन एज इट इज आ जाएगा, नीचे कुछ भी नहीं है, इसके लिए माइनस नहीं होगा। यहाँ पर भी नाइन आ गया था, इसने वन लिया था इसके लिए, तो यहाँ पर भी नाइन आ जाएगा, ठीक है। और इसने वन अपना इसको देके जीरो बन गया था तो यहाँ पर हमारा जीरो ही आएगा। तो हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर nine thousand nine sorry nine lakh ninety four thousand, ये हमें हमारा मिला है जब हमने सिक्स थाउजेंड को माइनस किया है। अब हमें क्या करना है, उसमें प्लस नाइन भी करना है, तो हम यहाँ पर प्लस नाइन भी करते हैं, जो हमें सिक्स थाउजेंड से माइनस करने के बाद मिला उसमें प्लस नाइन करना है। जीरो प्लस नाइन नाइन रहेगा, बाकी नीचे कुछ भी नहीं है तो सब नंबर सेम आ जाएगा। तो जीरो, ये वाला जीरो नीचे, ये वाला फोर नीचे, ये वाला नाइन नीचे, फिर ये वाला नाइन नीचे, ये जीरो नीचे लेने की जरूरत ही नहीं है। तो हमें क्या मिला, nine lakh ninety four thousand nine, ये हमें हमारा फाइनल आंसर मिला है। क्लियर हो गया। तो हम इसको यहाँ पर लिख देते हैं, हमारा जो फाइनल आंसर हमें मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, इक्वल टू का साइन हमें मिला है nine lakh ninety four thousand nine, ठीक है, नाइन, ये हमारा फाइनल आंसर है। क्लियर हो गया। फर्स्ट वाला हमने कैसे सॉल्व किया है, अब हम चलेंगे सेकंड वाले पर। यहाँ पे क्या दिया, हंड्रेड एंड टू का स्क्वायर, हमें इसमें एक्सपांशन फॉर्मूला लगाना है। तो हम इसके लिए इसको कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर देखो हंड्रेड एंड टू इक्वल टू, वहां पर क्या था, वो थाउजेंड से छोटा था, थोड़ा ही कम था, तीन नंबर कम था, तो हमने थाउजेंड माइनस थ्री करके उसमें minus A minus B whole square वाला फॉर्मूला लगा दिया। इसमें क्या है देखो, ये हंड्रेड से दो नंबर ज्यादा है, हंड्रेड एंड टू है। यहां पर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि हंड्रेड प्लस टू, क्योंकि ये हंड्रेड से दो नंबर ज्यादा है, यही कम रहता दो नंबर तो हम हंड्रेड माइनस लिख देते हैं। अगर समझ लो यहाँ पे नाइन्टी सेवन रहता, हंड्रेड एंड टू है तो हंड्रेड प्लस टू। अब इस पे हम जब इसको हम स्क्वायर डालेंगे तो यहाँ पर भी स्क्वायर डाल सकते हैं, तो ए प्लस बी स्क्वायर का फॉर्मूला यूज होगा यहाँ पर। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर हंड्रेड, हंड्रेड एंड टू का स्क्वायर हमें निकालना है, तो इक्वल टू इसकी जगह हम लिख सकते हैं हंड्रेड प्लस टू का स्क्वायर, क्योंकि हंड्रेड एंड टू जो है हमारा हंड्रेड प्लस टू इसके इक्वल है। तो हंड्रेड का स्क्वायर निकालने बोला एक्सपांशन फॉर्मूला लगा के, तो हमने ये लिख के इसका स्क्वायर निकालेंगे। क्लियर। अब इसमें से हमारा ए क्या है, ये वाला ए है हमारा और ये वाला बी है हमारा। क्लियर। तो यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगेगा, यहाँ पर A plus B whole square वाला फॉर्मूला लगेगा। तो यहाँ पर हम इक्वल टू का साइन डालते हैं। अब A plus B whole square का फॉर्मूला क्या है, A square plus two A B plus B square, ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो ए स्क्वायर मतलब कि ये हमारा ए है तो हंड्रेड का square plus two A B, तो टू मल्टीप्लाई बाय ए क्या है, हंड्रेड है, तो टू मल्टीप्लाई बाय ए हमारा आएगा हंड्रेड, मल्टीप्लाई बाय बी हमारा आएगा two, plus B square, B क्या हमारा है टू है, तो हमारा टू का स्क्वायर। आप चाहिए तो एग्जाम में से लिख के रफ कर सकते हो, या तो आप साइड में भी लिख सकते हो कि यहाँ पर here A equal to hundred, B equal to two, ऐसे भी आप लिख सकते हो, ठीक है।
इक्वल टू, अब इसको सॉल्व करते हैं, हंड्रेड का स्क्वायर, जैसे कि मैंने आपको बताया है वही हम करते हैं वापस यहाँ पर। हंड्रेड का स्क्वायर निकालना मतलब कि क्या होता है कि हंड्रेड पावर में जितनी बार नंबर है उतनी बार खुद से मल्टीप्लाई होगा, तो टू है तो हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आप मल्टीप्लाई करते हो ऐसे नंबर को जिसमें जीरो रहे, तो इसके पास कितने जीरो है, दो है, इसके पास दो है, चार जीरो है, हम चार जीरो उठा के लिख देते हैं यहाँ पर, one zero two zero three zero four zero, चार जीरो उठा के लिख दिया। अब बचता क्या, वन वन, तो वन मल्टीप्लाई वन क्या होगा, वन ही रहेगा। तो हमें यहाँ पर क्या मिल गया है, हमें यहाँ पर टेन थाउजेंड मिल गया है। क्लियर हो गया, नंबर थोड़ा इधर आ गया, टेन थाउजेंड हमें मिल गया है, ठीक है, ओके। अभी आगे सॉल्व करते हैं, प्लस का साइन है तो plus two multiply by hundred कितना होगा, टू हंड्रेड होगा, two hundred multiply by two कितना होगा, फोर हंड्रेड होगा। यहाँ पर हमें मिला है फोर हंड्रेड, प्लस का साइन, टू का स्क्वायर क्या आएगा, अब देखो लास्ट में ये बचता है ना, अब ये प्लस का साइन डाला, टू का स्क्वायर आपका आ जाएगा फोर। अभी इसको ऐड करते हैं, चलो यहाँ पर ऐड करके हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर देखो ten thousand plus four hundred कितना होगा, ten thousand four hundred plus four कितना होगा, ten thousand four hundred and four. चाहिए तो आपको साइड में करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो क्या है हमारा टेन थाउजेंड, ठीक है, plus four hundred plus four, इनको ऐड करना है तो जीरो प्लस जीरो जीरो ही रहेगा, plus four four, zero plus zero zero, zero plus four four, zero के नीचे कुछ भी नहीं है तो जीरो, वन यहाँ पर है तो इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो वन। तो हमें क्या मिला ten thousand four hundred and four. तो हम क्या करेंगे, ये हमारा फाइनल आंसर लिख देंगे कि हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर ten thousand four hundred and four, ये हमें मिला है। क्लियर। उसके बाद हम यहाँ पर अब हमारा फाइनल आंसर लिख देते हैं, क्या है हंड्रेड एंड टू, इसका जो हमने स्क्वायर निकाला है, हंड्रेड एंड टू का जो हमने स्क्वायर निकाला है वो हमें क्या मिला है ten thousand four hundred and four, ये हमारा हमें फाइनल आंसर मिला है। क्लियर हो गया। अब चलते हैं थर्ड वाले पर। अभी देखो आपको थर्ड में दिया गया 97 का स्क्वायर, हमें एक्सपांशन फॉर्मूला यूज करके इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो मतलब a plus b whole square है तो a minus b whole square का फॉर्मूला लगाना है। इसके लिए हम इसको पहले एक्सपांड करेंगे ये नंबर को। तो हमें क्या दिया गया यहाँ पर 97 दिया गया है। तो इसको हम देखिए पहले ये कौन से वाले नंबर के पास है। ये देखो अगर आप देखो 97 के बाद 98, 99, 100 आता है, तो 100 के पास है ये, तो ये 100 से छोटा है। इसके लिए हम क्या करेंगे, 100 से जितना छोटा उतना नंबर माइनस कर देंगे। तो 100 माइनस कितना करेंगे, 97 आएगा, 100 माइनस 3 करेंगे। हमने इसको एक्सपांड कर दिया है। अब इस पे हम फॉर्मूला अपना होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लिखकर सॉल्व कर सकते हैं। तो यहां पर देखो आप ध्यान से, मैं क्या लिख रहा हूं, हम क्या करेंगे 97 का हमें स्क्वायर निकालना है, तो 97 का हमें स्क्वायर निकालना है, तो इक्वल टू हमने जो एक्सपांड किया 97 को उसका स्क्वायर हम निकालेंगे। तो क्या है हमारा एक्सपांड करके 100 माइनस थ्री होल स्क्वायर, इसका हमें स्क्वायर निकालना है। तो फॉर्मूला कौन सा यहाँ पर लगेगा, यहाँ पर देखो a minus b, a minus b whole square, ये फॉर्मूला लगने वाला है। तो हम इसको सॉल्व करते हैं a minus b whole square के फॉर्मूले से। तो यहाँ पर हमारा फॉर्मूला क्या है a minus b whole square का, a square minus two a b plus b square. तो हमारा ए क्या है यहाँ पर हंड्रेड ए है, तो a square minus two multiply by a, तो ए हमारा हंड्रेड है, multiply by b, minus two a b है ना, तो मल्टीप्लाई बाय बी, तो बी हमारा थ्री है, प्लस बी स्क्वायर, ये फॉर्मूला है हमारा a minus b whole square का, प्लस बी स्क्वायर, तो बी क्या है हमारा थ्री है, तो थ्री का स्क्वायर। क्लियर। अब चलते हैं इसे सॉल्व करते हैं। हंड्रेड का स्क्वायर क्या होगा बताओ, देखो हंड्रेड का स्क्वायर मतलब हंड्रेड खुद से मल्टीप्लाई होगा दो बार, तो क्योंकि पावर में टू दिया है तो हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया कि जब ऐसा नंबर मल्टीप्लाई हो जिसमें जीरो जीरो, तो सबसे पहले आप क्या करो, जितने भी जीरो वो उठा के लिख दो, इसमें इसके दो जीरो हंड्रेड के, ये हंड्रेड के दो जीरो, कितने हो गए चार जीरो। तो मैं यहाँ पर वन टू थ्री फोर, चार जीरो हमने लिख दिया। बचता क्या अब वन और वन, तो वन मल्टीप्लाई बाय वन कितना रहेगा, वन ही रहेगा। तो हमें क्या मिला यहाँ पर टेन थाउजेंड मिला, ठीक है। अब माइनस का साइन, तो minus two hundred, two multiply by hundred क्या होगा two hundred, two hundred multiply by three क्या होगा आपका सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा सिक्स हंड्रेड प्लस का साइन, थ्री का स्क्वायर क्या होगा हमारा, देखो प्लस का साइन ये आ गया, थ्री का स्क्वायर हमारा होगा नाइन, ठीक है, तो नाइन यहाँ पर आ जाएगा, इक्वल टू का साइन। अब ten thousand minus six hundred क्या होगा, तो हम साइड में करके देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर क्या है, टेन थाउजेंड माइनस क्या है सिक्स हंड्रेड, तो यहाँ पर देखो zero minus zero zero, zero minus zero zero. अब देखो जीरो से माइनस सिक्स नहीं होगा तो ये वन इससे लेने जाएगा, इसके पास भी नहीं है, तो ये अपना वन इसको देगा तो ये खुद बन जाएगा जीरो, ये बन जाएगा टेन। अब इसने इससे मांगा था तो ये अपना वन इसको जब देगा बन जाएगा नाइन और ये बन जाएगा टेन। तो टेन माइनस सिक्स क्या होगा आपका फोर होगा, ठीक है। नाइन माइनस नीचे कुछ भी नहीं है तो नाइन एज इट इज आ जाएगा। अब ये वन अपना वन इसको दे दिया तो खुद जीरो बन गया था, तो इसके लिए यहाँ पर कुछ बचा ही नहीं, ठीक है। अब इससे माइनस करने के बाद हमें नाइन ऐड करना है, तो यहाँ पर प्लस नाइन भी करेंगे जो आंसर आया है। तो जीरो प्लस नाइन नाइन रहेगा, जीरो के नीचे कुछ भी नहीं है तो जीरो, फोर के नीचे कुछ भी नहीं है फोर, नाइन के नीचे कुछ भी नहीं है तो नाइन एज इट इज आएगा। तो हमें हमारा आंसर क्या मिला nine thousand four hundred and nine. ये हमें हमारा फाइनल आंसर मिला है क्वेश्चन नंबर थ्री का। तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पर nine thousand four hundred and nine, ये हमें हमारा फाइनल आंसर मिला है। आप चाहिए तो यहाँ पर लिख दो आपका फाइनल आंसर। कैसे लिखोगे आप यहाँ पर कि हमने जो नाइन्टी सेवन इसका जो स्क्वायर निकाला है, नाइन्टी सेवन का जो स्क्वायर निकाला है वो हमें मिला है नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड नाइन। क्लियर हो गया? चलो अब चलते हैं हम लास्ट वाले पर, फोर्थ वाले पर, जो हमारा लास्ट है। तो यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर देखो फोर्थ में हमें दिया गया 1005 का स्क्वायर। हमें इसको क्या करना है, एक्सपांड करके, एक्सपांशन फॉर्मूला यूज करके निकालना है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ये 1005 है, मतलब कि 1000 से 5 नंबर ऊपर है। तो इसको अगर हम एक्सपांड करना चाहें तो कैसे करेंगे, यहाँ पर देखो 1005 है तो इक्वल टू का साइन, इसको हम एक्सपांड कैसे कर सकते हैं, 1000 प्लस 5, क्योंकि 1000 से 5 ही नंबर बड़ा है ना ये, तो इसके लिए हम प्लस फाइव लिख सकते हैं। ये इसको हमने एक्सपांड करके लिखा है। अब हम इस पे ये स्क्वायर लगा के, एक्सपांशन फॉर्मूला लगा के इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, क्योंकि हमें इसका स्क्वायर निकालना है, क्या है ये नंबर 1005, इसका हमें स्क्वायर निकालना है, तो इसके बदले हम ये वाला भी लिख सकते हैं, इसके बदले हम इसका स्क्वायर निकालेंगे जो हमने एक्सपांड किया है। तो क्या हम लिख देंगे यहाँ पर 1000 प्लस 5 का हम स्क्वायर निकालने वाले हैं। क्लियर? तो चलो अभी हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे, a plus b whole square. देखो यहाँ पर ए, ये है b, a plus b whole square का फॉर्मूला यहाँ पर लगने वाला है। क्लियर? तो यहाँ पर देखो a plus b whole square का फॉर्मूला क्या है, a square plus two a b plus b square. तो हमारा ए स्क्वायर, ए हमारा 1000 है, तो यहाँ पे 1000 का square plus two multiply by a, तो ए हमारा है 1000 मल्टीप्लाई बाय बी, बी हमारा है 5, तो multiply by 5 plus b square, b हमारा क्या है 5 है, तो 5 का स्क्वायर। ये हमने a plus b whole square का फॉर्मूला लिख दिया। अब इसको सॉल्व करते हैं। तो चलो इक्वल टू का साइन, अब देखो 10,000 का स्क्वायर निकालना मतलब क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया स्क्वायर निकालना पावर में कितना 2 है, मतलब ये नंबर खुद से दो बार मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पे 1000 मल्टीप्लाई बाय 1000 होने वाला है। मैंने आपको क्या बताया, अगर कोई ऐसा नंबर मल्टीप्लाई करो जिसमें जीरो जीरो, तो पहले जितने भी जीरो आप उतने लिख दो। तो देखो ये वाले 1000 के पास 3 जीरो है, ये वाले 1000 के पास 3 जीरो है, तो दोनों के जीरो तीन तीन छः जीरो है, छः जीरो लिख दो यहाँ पर। तो हम देखो यहाँ पर 1 2 3 4 5 6, हमने 6 के 6 जीरो लिख दिए, 1 2 3 4 5 6। अब बचता क्या 1 और 1, 1 मल्टीप्लाई बाय 1 क्या होगा, 1 ही रहेगा आपका। तो क्या हमें मिला यूनिट 10 100 1000 10,000 लाख 10 लाख, 10 लाख हमें मिल गया यहाँ पर। ठीक है, अब देखो यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस डालो, 2 मल्टीप्लाई बाय 1000 कितना हो जाएगा 2000, 2000 मल्टीप्लाई बाय 5 कितना हो जाएगा आपका 10,000, फाइव टू ज़ा टेन होता है ना। देखो अगर आप ऐसे देखो फाइव टू ज़ा टेन, टेन मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड टेन थाउजेंड, तो यहाँ पर हमें मिलेगा टेन थाउज़ेंड, ठीक है। फिर क्या आएगा हमारा प्लस फाइव का स्क्वायर, तो प्लस का साइन, फाइव का स्क्वायर क्या होगा ट्वेंटी फाइव। अब हमें इसे सॉल्व करना है, मतलब ऐड करना है, आप बोल सकते हो। तो टेन लाख में जब टेन थाउजेंड ऐड होगा तो कितना आ जाएगा टेन लाख टेन थाउजेंड, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव और ऐड होगा, आपको कंफ्यूज अगर हो रहा है तो चलो साइड में कर लेते हैं हम, एकदम सिंपल। हमारा क्या है, पहले टेन लाख है तो टेन लाख में सिक्स जीरो होते हैं, तो यहाँ पर हम लिखते हैं one one two three four five six zero आ गया हमारा, one two three four five six, plus ten ten thousand होगा तो यहाँ पर हम टेन थाउजेंड लिख दिए, ठीक है। फिर प्लस ट्वेंटी फाइव भी होने वाला है तो हम यहाँ पर ट्वेंटी फाइव लिख दिए, हमें ऐड करना है, ठीक है। जीरो प्लस जीरो जीरो ही रहेगा, प्लस फाइव क्या हो जाएगा five, zero plus zero zero ही रहेगा, प्लस टू क्या हो जाएगा two, zero plus zero zero, zero plus zero zero, zero plus one one, zero के नीचे कुछ भी नहीं तो एज इट इज, वन के नीचे कुछ भी नहीं तो एज इट इज। तो हमें क्या मिला आंसर हमारा ten lakh ten thousand twenty five, ये हमें हमारा फाइनल आंसर मिला। तो हम कैसे लिख देंगे इसको, यहाँ पर ten lakh ten thousand twenty five, इस तरीके से हम हमारा फाइनल आंसर लिख दिए। अब क्या करो, फाइनली आप अपना कंप्लीट आंसर लिख दो, यहाँ पर आंसर लिखो और यहाँ पर लिखो आपने क्या निकाला है, यहाँ पर थाउजेंड एंड फाइव का आपने स्क्वायर निकाला है, तो क्या निकाला आपने यहाँ पर ten lakh ten thousand twenty five, ये आपको आंसर मिला है, ठीक है। ये हमारा फाइनल आंसर है। क्लियर हो गया? तो एकदम सिंपल था कि नहीं बताओ। ये पूरा प्रैक्टिस सेट यहाँ पर हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.